Radio KGMU Goonj 89.6 FM.
हाँ जी, आप सुन रहे हैं लखनऊ शहर के दिल की धड़कन। मैं हूँ प्रतिमा, लेकर हाजिर हूँ आज का हेल्थ टॉक। आज के हेल्थ टॉक में हमारे साथ हैं डॉक्टर साहिबा, doctor Medhavi Gautam. Hello ma'am, welcome in our show.
Thank you, thank you so much.
श्रोताओं, बताना चाहेंगे Dr. Medhavi Gautam associate professor हैं डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन विभाग केजीएमयू लखनऊ में। देखा जाए तो हम सभी का डेली रूटीन इतना ज़्यादा गड़बड़ हो चुका है कि कहीं ना कहीं हमें बहुत तरह की बीमारियों की चपेट में हम आ जाते हैं। ऐसे में गुर्दे की देखभाल कैसे की जाए, इसी से जुड़ा हुआ है आज का हमारा टॉपिक। श्रोताओं, आज का टॉपिक है गुर्दा रोग और देखभाल। हमने पहले भी इस टॉपिक पे डिस्कशन किया है डॉक्टर लक्ष्य कुमार जी के साथ, जिसमें हमने जाना था गुर्दा रोग होने के क्या कारण होते हैं, क्या लक्षण होते हैं, गुर्दा रोग होने से शरीर पे क्या-क्या इफेक्ट पड़ते हैं। इसके अलावा डायबिटीज़ जब हो जाती है तब गुर्दा रोग में किस तरह से दिक्कतें आती हैं। तो आज भी हम अपने इस टॉपिक पे हम आगे बढ़ेंगे और आज हमारे साथ Dr. Medhavi Gautam हमें गुर्दा रोग से संबंधित कुछ अन्य बातें बताएंगी। तो मैम, हमारे बहुत से टॉपिक अभी डिस्कस हो चुके हैं फर्स्ट पार्ट में। अभी हमें ये बताएं कि क्या किडनी की बीमारी अनुवांशिक भी हो सकती है?
हाँ बिल्कुल, किडनी की बीमारी अनुवांशिक भी हो सकती है, जिसमें आमतौर पर जो प्रमुख अनुवांशिक बीमारियां होती हैं उसमें autosomal dominant polycystic kidney disease, thin basement membrane disease, Alport syndrome, ये कुछ बीमारियां होती हैं जो फैमिलीज़ में रन करती हैं, हेरिडेटरी बीमारियां जिन्हें कहते हैं। आ, इसके अलावा डायबिटीज़ भी हेरिडेटरी होती है। डायबिटीज़ की वजह से किडनीज़ भी अफेक्ट होती हैं। तो अगर आपके फैमिली मेम्बर्स में किसी को डायबिटीज़ है तो अपना भी रूटीन चेकअप करवाएं, क्योंकि डायबिटीज़ अगर अर्ली डायग्नोज होती है और अर्ली ट्रीटमेंट होता है तो उस पर किडनी डिजीज़ के प्रिवेंशन में हमें काफ़ी मदद मिलती है।
जी। अ, मैम, क्या किडनी की बीमारी अगर किसी व्यक्ति को एक बार हो जाती है तो क्या उसे बार-बार डायलिसिस पर ही रहना पड़ता है?
नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आमतौर पर मैंने देखा है कि लोगों में ये मिसकंसेप्शन होता है कि एक बार किडनी की बीमारी हो गई तो वो हमेशा अपने लाइफ लॉन्ग डायलिसिस पे ही रहेंगे। ऐसी सोच को मैं बहुत ज़्यादा नहीं प्रमोट करती हूँ। बेसिकली जो किडनी की बीमारी होती है या फिर वो एक्यूट होती है या फिर वो क्रॉनिक होती है।
हम्म।
जो एक्यूट किडनी इंजरीज होती हैं वो आमतौर पर ठीक हो जाती हैं। क्रॉनिक किडनी स्टेजेस जो होते हैं, जो क्रॉनिक किडनी बीमारियां होती हैं जिसे क्रॉनिक किडनी डिजीज़ बोलते हैं, जब तीन महीने तक भी कोई किडनी की बीमारी ठीक नहीं होती है तो उसे हम क्रॉनिक किडनी डिजीज़ बोलते हैं। क्रॉनिक किडनी डिजीज़ में भी स्टेजेस होते हैं, स्टेज वन टू फाइव। तो अगर कोई पेशेंट स्टेज फाइव तक पहुंचता है तब उसे डायलिसिस की आवश्यकता पड़ती है। स्टेज वन से लेकर के फोर तक आमतौर पर कंजर्वेटिव मैनेजमेंट, लाइफस्टाइल चेंजेस, इनसे भी पेशेंट नॉर्मल लाइफ जी सकता है।
मैम, जैसा कि अभी आपने बात की क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के बारे में, तो इसको थोड़ा विस्तार से हमारे श्रोताओं को बताएं।
क्रॉनिक किडनी डिजीज़ जो बीमारी होती है, जैसा कि अभी हमने बताया कि कोई बीमारी, कोई भी किडनी की प्रॉब्लम अगर तीन महीने के ऊपर रह जाती है और वो ठीक नहीं होती है तो आमतौर पर उसको हम क्रॉनिक किडनी डिजीज़ बोलते हैं।
हम्म।
क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के फाइव स्टेजेस होते हैं, जैसे stage one, two, three, four and five.
हम्म।
ये क्रॉनिक किडनी डिजीज़ जो स्टेजेस में डिवाइड होते हैं, ये जीएफआर के बेसिस पे डिवाइड होते हैं, मतलब आपकी किडनी कितना परसेंटेज काम कर रही है। जीएफआर निकालने के आजकल बहुत फॉर्मूले अवेलेबल हैं, जो कि ऑनलाइन कैलकुलेटर्स भी अवेलेबल हैं, कुछ टेस्ट भी अवेलेबल हैं, जिससे आप अपना खुद का जीएफआर पता कर सकते हैं।
हम्म।
उसके अनुसार ही हम इस क्रॉनिक किडनी डिजीज़ को डिवाइड करते हैं। तो जब अगर chronic kidney disease stage one से लेकर के फोर तक का जीएफआर के बेसिस पे जब हम डिवीज़न करते हैं, तो इन मरीज़ों को, इन ग्रुप ऑफ पेशेंट्स को आमतौर पर अगर वो अपनी दवाइयाँ प्रॉपरली लेते रहें, अगर वो अपने लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस पे स्ट्रिक्ट रहें, हेल्दी डाइट लें, हेल्दी लाइफस्टाइल हैबिट्स रखें, डॉक्टर की रेगुलरली अप्रोच करते रहें, डॉक्टर को रेगुलर विजिट करते रहें, तो इनकी लाइफ नॉर्मल चल सकती है। एक स्टेज के आने के बाद जब हम स्टेज फाइव में लैंड करते हैं, तब डायलिसिस की आवश्यकता और उसके बाद ट्रांसप्लांट की भी आवश्यकता पड़ सकती है पेशेंट को।
जी मैम, बातें हो रही है हमारी क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के बारे में, तो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ेस का इलाज किस प्रकार से किया जा सकता है, इसके बारे में थोड़ा हमारे श्रोताओं को बताएं।
जब हम क्रॉनिक किडनी डिजीज़ की लास्ट स्टेजेस में आते हैं, जिसे स्टेज फाइव बोलते हैं, तब हमारे पास डायलिसिस या ट्रांसप्लांट की सुविधा उपलब्ध होती है। डायलिसिस दो प्रकार की होती हैं, या फिर हीमोडायलिसिस या फिर पेरिटोनियल डायलिसिस। आम भाषा में बोलें तो हीमोडायलिसिस खून की डायलिसिस होती है, पेरिटोनियल डायलिसिस पानी द्वारा डायलिसिस होती है, जिसकी एक स्पेशल ट्रेनिंग लेकर के मरीज़ अपने घर में खुद अपनी डायलिसिस कर सकता है। इसके अलावा जो ऑप्शन है जिसके लिए हम सब सारे नेफ्रोलॉजिस्ट और, और डॉक्टर फिजिशियन जो प्रमोट करते हैं, वो ट्रांसप्लांट। ट्रांसप्लांट के लिए वेरियस स्टडीज़ यही कहते हैं कि उससे क्वालिटी ऑफ लाइफ बेटर रहती है इन कंपैरिजन टू हीमोडायलिसिस और peritoneal dialysis. So renal transplant एक ऑप्शन है जो कि हर पेशेंट को इसके बारे में सोचना चाहिए अगर उसको सी के डी स्टेज फाइव तक का वो पहुंच गया है।
तो हमें ये बताएं कि अगर किसी व्यक्ति को ये डिजीज़ हो जाती है तो क्या वो अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकता है?
हाँ बिल्कुल, वो अपनी लाइफ बाकी और नॉर्मल पॉपुलेशन के जैसे जी सकता है। आ, वो अगर अपनी दवाइयाँ प्रॉपरली समय पर खाता है, डॉक्टर्स को रेगुलर विजिट करता है और अगर उसको डायलिसिस की आवश्यकता है तो उस प्रकार से अपनी डायलिसिस करता है, जैसे हफ्ते में दो या तीन बार अगर उसे डायलिसिस की आवश्यकता है, अपने रेगुलर डायलिसिस यूनिट को विजिट करता है, तो पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकता है।
ट्रांसप्लांट के बाद भी, रीनल ट्रांसप्लांट के बाद भी पेशेंट को कुछ दवाइयों पर रहना पड़ता है। और रीनल ट्रांसप्लांट के बाद आमतौर पर डायलिसिस की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आ, उन दवाइयों को अगर पेशेंट टाइम पर लेता रहता है with regular doctor visit, so patient उसके बाद भी नॉर्मल लाइफ जी सकता है।
मैम, किसी व्यक्ति को कैसे पता चलेगा कि उसे किडनी से रिलेटेड कोई बीमारी हो गई है?
किडनी से रिलेटेड बीमारी का पता लगाने के लिए आ, हर इंसान को अपने कुछ विशेष लक्षणों पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कोई भी बीमारी बिना लक्षण के नहीं आती है।
जी।
थोड़े थोड़े छोटे छोटे लक्षणों पर ध्यान देने से किडनी की बीमारी जल्दी पता लगाई जा सकती है। ये लक्षण हो सकते हैं कमज़ोरी लगना, भूख में कमी रहना, उल्टी होना या उल्टी महसूस होना, शरीर में सूजन आना या ख़ास तौर पर आँखों के चारों तरफ सूजन आना, पैरों पर सूजन आना, सांस फूलना, पेशाब में कमी होना या फिर रात में बार बार पेशाब लगना, या फिर कभी आपको लगे कि आपके पेशाब से कुछ ब्लड आ रहा हो, या फिर पेशाब में बहुत झाग आ रहा हो, फेना जैसा दिख रहा हो आपके पेशाब में, या शरीर में बहुत अत्यधिक खुजली होना, ये सब आपको इशारा देते हैं कि आपकी किडनीज़ कहीं वीक तो नहीं हो रही हैं। इन पे ध्यान देना ज़रूरी है। और अगर आपने अपने इन सिम्टम्स को पहचाना है तो आप डॉक्टर को ज़रूर विज़िट करिए और डॉक्टर्स हो सकता है कुछ आपके लिए टेस्ट लिख करके दें, जिसमें serum creatinine, haemoglobin, blood urea, ultrasound, इन टेस्ट से बेसिकली आप पता लगा सकते हैं कि आपको किडनी की प्रॉब्लम है या नहीं है, जिसको बाकी कुछ एडवांस टेस्ट से कंफर्म किया जा सकता
अगर कोई व्यक्ति अपनी किडनी को हेल्दी रखना चाहता है तो किडनी की देखभाल वो किस तरह से कर सकता है?
है। जैसा कि आपको बताया मैंने कि किडनी की देखभाल करने के लिए आपको अपनी लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आपके फैमिली में डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो आपको अपना रूटीनली चेकअप कराते रहना चाहिए, अपने ब्लड शुगर्स का, अपने बीपी का खास ध्यान रखना चाहिए। अगर आपका बीपी 140/90 के ऊपर है और आपको ब्लड प्रेशर डायग्नोज्ड हो गया है, कंफर्म्ड डायग्नोसिस ऑफ हाइपरटेंशन, तो आप अपनी डॉक्टर की सलाह पे ब्लड प्रेशर्स की दवाइयाँ लेना शुरू कर सकते हैं।
हम्म।
You have to maintain adequate hydration and specially दवाइयों के बारे में मैं कहना चाहूँगी कि कोई भी दवाई बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना चाहिए, स्पेशली पेन किलर्स जो दर्द निवारक दवाइयाँ होती हैं, बहुत लंबे समय तक यूज़ करने से किडनीज़ पे उन पे असर पड़ता है। इसके अलावा आपको वज़न कंट्रोल रखना चाहिए, नशीले पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। आ, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी किडनी की प्रॉब्लम से बच सकते हैं या फिर इनको कंट्रोल में रखा जा सकता है।
हाँ जी श्रोताओं, बिल्कुल आप बच सकते हैं अगर आप मैम की बताई गई बातों को फॉलो करते हैं। आप इस तरह से किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करते हैं जो आपके शरीर को, आपकी किडनी को नुकसान पहुंचा सकता है। मैम, हमारा टाइम जो है वो ख़त्म होने वाला है। चलते चलते हमारे श्रोताओं को कोई मैसेज देना चाहेंगी, हमारी खासकर महिलाओं को, कि वे किस तरह से अपनी किडनी की देखभाल कर सकें?
महिलाओं के लिए स्पेशली ये मैसेज रहता है कि apart from diabetes and blood pressures जो कि कॉमन कंडीशंस रहते हैं किडनी बीमारी के, फीमेल पेशेंट्स में प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस भी एसोसिएटेड रहते हैं, जिससे कि रीनल इंजरीज, जिससे कि किडनी इंजरीज हो सकती हैं। सो प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन से मेरे कहने का मतलब है जैसे कि eclampsias, pre eclampsias, antepartum haemorrhage, postpartum haemorrhage, ये ऐसी कुछ बीमारियां होती हैं जो कि प्रेगनेंसी से ही एसोसिएटेड होती हैं और जिसकी वजह से किडनीज अफेक्ट हो सकती हैं। आ, लेकिन आ, इसके लिए इसका भी बचाव है। आ, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आप अपने रेगुलर गायनेकोलॉजिस्ट को विज़िट करते रहते हैं, अपने ब्लड शुगर्स का, अपने ब्लड प्रेशर्स का ख़ास ख्याल रखते हैं, और अगर आपकी फैमिली में आपकी मदर को या फिर आपकी सिस्टर्स को कभी कोई ऐसी हिस्ट्री रही हो तो आप अपना विशेष ख्याल रखें, अपनी डाइट का प्रॉपर ख्याल रखें, जिससे कि आप इन प्रॉब्लम से बच सकते हैं।
हाँ जी दोस्तों, आप इन सारी प्रॉब्लम से बच सकते हैं। करना बस आपको इतना है कि आपको मैम की बताई गई बातों को फॉलो करना है। और अगर आपको किसी तरह की कोई दिक्कत लगती है, आपकी किडनी में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप हमारे KGMU लखनऊ में आ सकते हैं, विजिट कर सकते हैं और अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं।
Radio KGMU Goonj 89.6 FM.